दोस्तों, बड़ी खुशखबरी, लंबे इंतजार के बाद फाइनली येज़दी ने अपनी एडवेंचर मोटरसाइकिल Yezdi Adventure को इंडियन मार्केट में बिक्री के लिए लॉन्च कर दिया है और रॉयल एनफील्ड हिमालयन को कड़ी टक्कर देने वाली Yezdi adventure bike features से लेकर इंजन परफॉर्मेंस तक हर तरीके से काफी कमाल की है। वहीं इसकी कीमत को भी बेहद किफायती रखा गया है। जी हाँ, तो Yezdi Adventure के बारे में जानने के लिए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा और हाँ, हमारे चैनल Hindi auto news को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। सबसे पहले इंजन परफॉर्मेंस की बात करें तो Yezdi Adventure में 334 सीसी का single cylinder liquid cooled engine दिया गया है, जो कि 30 bhp की शानदार पावर और 29.9 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। ये engine 6 speed gear box transmission से लैस है। डबल क्रेडल फ्रेम पर बनाई गई इस मजबूत एडवेंचर बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन यूनिट दी गई है। वहीं बेहतर ब्रेकिंग के लिए Yezdi adventure bike में front and rear disc brakes के साथ में डुअल चैनल एबीएस भी दिया गया है। जी हां, और खास बात यह है कि इस एडवेंचर बाइक के फ्रंट में 21 इंच और रियर में 17 इंच के स्पोक व्हील्स के साथ ही on and off road driving करने के लिए ब्लॉक पैटर्न ट्रेड टायर्स दिए गए हैं। लुक फीचर्स की बात करें तो Yezdi adventure bike के फ्रंट में round LED headlight, LED day time running lights और बड़ी विंड स्क्रीन और रेज्ड हैंडल बार्स के साथ ही रियर में LED tail light, crash guard और रियर रैक दिया गया है। इसके अलावा इस बाइक में split seat, off road footrest और एलईडी टर्न इंडिकेटर्स भी दिए गए हैं। कनेक्टिविटी फीचर्स के मामले में इस बाइक में डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जो कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है और अपने मोबाइल फोन से कनेक्ट करके इस डिजिटल स्क्रीन में आप टर्न बाय टर्न नेविगेशन और सेकेंडरी डिस्प्ले जैसे फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। डायमेंशंस के मामले में Yezdi adventure bike का ग्राउंड क्लियरेंस 220 mm और सीट हाइट 815 mm और फ्यूल टैंक 15.5 लीटर्स का है। फाइनली मुद्दे की बात, यानी कि बताओ भैया कितने की आती है बाइक? तो दोस्तों Yezdi की फर्स्ट एडवेंचर बाइक के सिल्वर कलर वेरिएंट की एक्स शोरूम प्राइस है two lakh nine thousand rupees, black colour की प्राइस है two lakh eleven thousand rupees और रेंजर कैमो कलर की प्राइस है two lakh eighteen thousand rupees रखी गई है। तो दोस्तों, क्या आप Yezdi Adventure और रॉयल एनफील्ड हिमालयन का डिटेल्ड कंपैरिजन देखना चाहते हैं? तो comment सेक्शन में जरूर बताइए और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much.